नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। Aam aadmi party और Bharatiya Janata Party के बीच जो विवाद शुरू हुआ था, Manish sisodia पर लगे हुए तमाम आरोप और उसके पहले का वो विवाद फिलहाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। Manish sisodia पर सीबीआई जांच हुई, ईडी जांच हुई, जिसको लेकर के Aam aadmi party अक्सर Bharatiya Janata Party पर तमाम तरीके के आरोप लगाती रहती है। कई बार Aam aadmi party की तरफ से बात कही जाती है कि Bharatiya Janata Party Aam aadmi party के कार्यकर्ताओं और नेताओं को परेशान करने के लिए इस तरीके का काम करती है। इसके साथ साथ वो Aam aadmi party की जो दूसरे प्रदेशों में सरकारें बन रही हैं और जो दूसरे प्रदेशों में लोगों का जनसमर्थन मिल रहा है, इससे Bharatiya Janata Party चिंतित है और इसी के मद्देनज़र ये सारी जो कार्रवाइयाँ की जाती हैं वो होती हैं, चाहे वो सत्येंद्र जैन को लेकर के हो या Manish sisodia को लेकर के। Manish sisodia को लेकर के Aam aadmi party के संयोजक Arvind Kejriwal कई बार Bharatiya Janata Party के शीर्ष नेताओं सहित प्रधानमंत्री और दूसरे जो तमाम नेता हैं उनको चुनौती भी देते रहते हैं कि आप गिरफ्तार करिए। वो खुद घोषित करते हैं, कई बार ये चीज़ कह चुके हैं कि Manish sisodia पर ये कार्रवाई होगी, वो कार्रवाई होगी। इस तरीके की तमाम चीज़ें हम देखते सुनते और पढ़ते रहते हैं। Aam aadmi party की तरफ से एक बार फिर Bharatiya Janata Party पर नए आरोप लगे हैं, एक नया घोटाला जिस जो करीब करीब 6000 करोड़ का बताया जा रहा है। Aam aadmi party की तरफ से जो इनके विधायक हैं Durgesh Pathak, उन्होंने बाकायदा मीडिया से बातचीत की। उन्होंने Bharatiya Janata Party पर यह आरोप लगाया कि भाजपा ने टोल घोटाला किया है, टोल घोटाले में लगभग 6000 करोड़ की हेराफेरी का मामला बनेगा ये। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि इसको लेकर के खुद दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish sisodia ने दिल्ली के उपराज्यपाल को पत्र लिखा, सारे कागज पत्र दिए, सारे सबूतों के साथ ही चिट्ठी लिखी गई, पर इसके बावजूद भी इसकी कोई जांच नहीं कराई जा रही है। अपने इन आरोपों में जो Durgesh Pathak हैं उन्होंने कहा कि जिस कम पहले भारतीय जो एमसीडी ने एक टोल को अलॉट किया था, जो 1200 करोड़ में वो टोल अलॉट हुआ था, जबकि जिस कंपनी को टोल अलॉट हुआ उसने केवल पहले साल पैसा भरा, उसके बाद उसने पैसा भरना बंद कर दिया। इसके बावजूद भी टोल वसूली का काम उसी कंपनी से कराया जाता रहा। बाद में तमाम शिकायतों के बाद दोबारा से टेंडर हुआ और फिर से उस टेंडर को उसी कंपनी के सिस्टर कंसर्न कंपनी को दे दिया गया और तब यही टोल तब यही टेंडर जो उस समय 1200 करोड़ का था उसको 700 करोड़ में ही दे दिया गया। इसके अलावा तमाम तरीके की फाइनेंशियल हिसाब किताब को लगाते हुए इस टोल घोटाले की कीमत, टोल घोटाले में राशि की जो हेरा फेरी है उसको अनुमानित लगभग 6000 करोड़ की बात कही जा रही है। अब Aam aadmi party की तरफ से ये बेहद गंभीर आरोप Bharatiya Janata Party पर लगाए गए।
साथ ही साथ Durgesh Pathak ने भी एक बार ये बात दोहराई कि प्रधानमंत्री की तरफ से ये आदेश दिया गया है कि Aam aadmi party के नेताओं और कार्यकर्ताओं को परेशान करने के लिए उनको जेल में डाला जाए, चाहे किसी भी तरीके से करके। इसके अलावा उपराज्यपाल पर भी उन्होंने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि उपराज्यपाल जो ब्रेकफास्ट में भी जांच के आदेश देते हैं, वो इस मामले में आखिर जांच क्यों नहीं करवा रहे हैं। दो महीने से भी ज़्यादा का समय बीत चुका है चिट्ठी लिखे हुए, पर इसके बावजूद भी चिट्ठी प्राप्त करने के बाद जो पावती लिखी जाती है कि आपका पत्र मिला, वो पावती भी अब तक उपराज्यपाल की तरफ से जारी नहीं की गई है। जांच तो दूर की बात है। साथ ही साथ Durgesh Pathak ने कहा कि इसकी शीघ्रातिशीघ्र जांच होनी चाहिए। आखिर LG इसकी जांच क्यों नहीं करवाना चाहते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि ज़रूर इसमें Bharatiya Janata Party के बड़े नेता शामिल हैं और उन्हीं बड़े नेताओं को बचाने के दबाव के चलते LG ऐसा आदेश नहीं दे पा रहे हैं। Durgesh Pathak ने जो कहा वो आप सुनते चलिए।
आज दिल्ली की जनता के सामने हम एक प्रश्न पूछना चाहते हैं Bharatiya Janata Party से। Bharatiya Janata Party ये बताए कि उनका कौन सीनियर नेता इस पूरे करप्शन में इन्वॉल्व है, जिसकी वो जांच कराने से भाग रहे हैं। LG साहब जिस नेता की जांच नहीं करा पा रहे हैं, इसका मतलब कि कोई बहुत बड़ा नेता इस पूरे टोल घोटाले में इन्वॉल्व है, जो कि दिल्ली की जनता के गाढ़ी कमाई का जो टैक्स का पैसा था 6000 करोड़ रुपए लूट ले गया। लेकिन Bharatiya Janata Party के द्वारा अपॉइंटमेंट LG साहब जांच कराने से भाग रहे हैं, जांच भी नहीं करा रहे हैं। इससे ज़्यादा दुर्भाग्य की स्थिति हो नहीं सकती। LG साहब ने कई सारे जांच पिछले, अब तो लोग भूल भी गए हैं कि कौन-कौन से जांच वो करा रहे हैं। हर दिन सुबह उठते हैं, एक जांच की आदेश देते हैं, मिलता कुछ नहीं है, फिर तीसरे दिन एक नए जांच की आदेश देते हैं। अभी तक उन्होंने Aam aadmi party के ऊपर कई सारे जांच के आदेश दे दिए, लेकिन मिला कुछ नहीं, ना कोई सबूत है, ना कोई डॉक्यूमेंट है, ना कुछ है। लेकिन फिर भी हम welcome करते हैं, हम उनसे कहते हैं अगर आप हमारी और भी जांच कराना चाहते हो आप हमारी जांच करा लो, लेकिन इसकी भी तो जांच कराओ, इसकी जांच क्यों नहीं करा रहे हो? ये 6000 करोड़ रुपए का जो टोल घोटाला हुआ उसकी जांच कराने से LG साहब क्यों भाग रहे हैं? क्या LG साहब खुद बताएं दिल्ली की जनता को, Bharatiya Janata Party के किस बड़े नेता को बचा रहे हैं जिससे उन्हें डर लग रहा है कि अगर वो जांच कराएं तो बड़ा नेता उसमें फंस सकता है, बड़ा नेता जेल जा सकता है। हमारी हाथ जोड़कर विनती है कि इसकी जांच कराएं। अगर इसकी जांच नहीं कराते हैं तो लोगों के मन में ये शक जरूर जाएगा कि इसका मतलब कि खेल बहुत बड़े लेवल का है और Bharatiya Janata Party का कोई बहुत बड़ा नेता इसमें इन्वॉल्व है, जिसमें हिम्मत नहीं है LG साहब की कि उसके खिलाफ जांच करने का आदेश दे दें। आज के लगभग दो महीने पहले बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स Aam aadmi party ने दिल्ली की जनता के सामने रखा था और जिससे ये प्रूव होता है कि Bharatiya Janata Party ने एमसीडी के अंदर लगभग 6000 करोड़ रुपए का टोल घोटाला किया। किस तरह से एक कंपनी को इन्होंने 1200 करोड़ रुपए से ज़्यादा का टेंडर दिया। उस कंपनी ने पहले साल तो पैसा दिया, उसके बाद उस कंपनी ने पैसे ही नहीं दिए। पैसे ना देने के बावजूद भी उस कंपनी से ही ये टोल का काम कराते रहे। बाद में 2021-2022 में उन्होंने जाके उस कंपनी को बदला, फिर से टेंडर हुआ। जो टेंडर 2016 में 1200 करोड़ रुपए का था, वो टेंडर इन्होंने अब जाके 700 करोड़ में दे दिया। और सबसे दुर्भाग्य की बात है, उसी कंपनी की ही एक सिस्टर कंपनी को इन्होंने ये टेंडर दे दिया। हमने पूछा, पूरा कैलकुलेशन किया तो लगभग 6000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का घोटाला था। हमने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish sisodia जी ने LG साहब को पत्र लिखा। सिर्फ पत्र ही नहीं लिखा बल्कि उसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट थे वो सारे डॉक्यूमेंट्स LG साहब को दिया और हमने कहा जी इसके ऊपर जांच कराइए। आज लगभग लगभग दो से ढाई महीने हो गए, LG साहब ने इस पे जांच नहीं कराए, अभी तक कोई आदेश नहीं दिया। इवन आपका पत्र मिला, इसकी जो पावती लिख के भेजते हैं वो भी आज तक नहीं भेजा उन्होंने। तो हमारा प्रश्न ये है, ऐसा लगता है कि इस घोटाले में Bharatiya Janata Party के बहुत सीनियर नेता इसमें इन्वॉल्व हैं, तभी शायद LG साहब की हिम्मत नहीं हो रही है कि वो जांच करवा लें।